Hello friends, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to Prepp IAS. दोस्तों आज हमारी थर्ड क्लास है जिसमें I will be discussing some places in news जो लास्ट ईयर इंपॉर्टेंट थे, जो न्यूज़ में थे, और इस साल भी जो इंपॉर्टेंट है जो न्यूज़ में है, क्योंकि एग्जाम में हमेशा वो मैप बेस्ड क्वेश्चन और प्लेस जो न्यूज़ में होते हैं वो आपसे पूछता है। So this is a combination of both these aspects. चलिए तो आज हम लोग ज़्यादा वेट नहीं करते हैं, सीधा सा हम लोग टॉपिक पे आते हैं। आज का जो हमारा रीजन है, जो सबसे पहला टॉपिक है वो है भैया फ्रॉम मिडल ईस्ट। और आपको पता है Middle East is one of the favourite place of UPSC also. और क्योंकि मिडल ईस्ट के अंदर ना बहुत कुछ होता रहता है, रिलीजियसली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, है ना, बहुत कुछ होता रहता है मिडल ईस्ट में, और इसलिए लगातार न्यूज़ में भी रहते हैं। कुछ प्लेसेस वहाँ पे न्यूज़ में रहते हैं, जैसे आपका जो सीरिया, अफगानिस्तान है ना, टर्की, इजिप्ट, ये वाला रीजन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। तो आज का पहला टॉपिक भी हम लोग इसी रीजन से लेने वाले हैं। चलिए, today we will be will be talking about a mosque which is recently became a mosque, है ना, और आपको इसका नाम पता है क्योंकि आप न्यूज़ में पढ़ते हो। Earlier it was not a mosque, it was a church. ठीक है, चलिए इसके बारे में ही थोड़ा सा हम लोग जानते हैं। थोड़ा सा उससे पहले थोड़ी हिस्ट्री जान लेते हैं, बिकॉज आपको पता है मेरा पढ़ाने का तरीका यही है और मुझे लगता है ये तरीका सही भी है, क्योंकि थोड़ा सा आप उस प्लेस की हिस्ट्री अगर आपको नहीं जानोगे ना भैया, आप प्रेजेंट को नहीं जान सकते। अगर आपको अपनी हिस्ट्री जाननी है, प्रेजेंट जानना है, तो डेफिनेटली आपको अपनी हिस्ट्री का पता होना चाहिए, चाहे वो आप फैमिली के बेसिस पे देख लो, चाहे किसी भी लेवल पे आप देख सकते हो, because your present is an outcome of your history. The decisions that you took in your past, those decisions are shaping your present, and all those decisions that you will take today, they will shape your future. तो जब भी आप 2025 में, 2030 में सोचोगे मेरी लाइफ का क्या हाल है, मेरी लाइफ में क्या चल रहा है, तो वो डिसीजन आपने 2021 में लिए होंगे, 2021 के डिसीजन आपने 2010 में लिए होंगे। तो हिस्ट्री ऑलवेज शेप्स फ्यूचर, आपस में इंटररिलेटेड है, हिस्ट्री और फ्यूचर प्रेजेंट अलग नहीं है, it is single timeline होती है। तो इसीलिए आज ही आप अपना बेस्ट डिसीजन लें, जो भी लाइफ में करना है आज डिसाइड करें, उसको पक्के से करें, उसको कन्विक्शन के साथ करें, आ, मन से करें, क्योंकि आपका फ्यूचर जो है उस डिसीजन के ऊपर ही डिसाइड होने वाला है। चलिए देखिए, ये है Rome empire. Rome Rome empire was also one of the largest empire in the world. कुछ ही एम्पायर बहुत बड़े बड़े एम्पायर हुए हैं, जैसे empire of Alexander, empire of you know Genghis Khan, Mongolia empire and empire of Ashoka, empire of you know this Rome empire was also historically a very big empire. और यहाँ पे देख सकते हो आप, ये ये है आपका मेडिटेरेनियन सी, यहाँ पे आपका ये है मेडिटेरेनियन सी, और यहाँ पे ये आपका है ब्लैक सी, और इनके बीच में यहाँ पे भैया एक कंट्री है जिसे हम लोग प्रेजेंट टाइम में क्या बोलते हैं, टर्की बोलते हैं। प्रेजेंट टाइम में जिसे हम लोग कहते हैं टर्की, ओके। और यहाँ पे एक ये सिटी है, आप देख सकते हो, कॉन्स्टेंटिनोपल। इसके ऊपर बहुत लड़ाइयाँ झगड़े हुए, बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है ये। अर्लियर भी, पहले भी बहुत इंपॉर्टेंट सिटी थी, आज भी बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है। प्रेजेंटली इसका नाम क्या है, इस्तांबुल।
Istanbul. Presently it is called Istanbul, historically it was called Constantinople. ये भी एग्जाम में पूछ सकता है बिकॉज जब इस्तांबुल न्यूज में है तो ये भी न्यूज में हो सकता है, ये भी आपसे पूछ सकता है वो एग्जाम में। अब हुआ क्या, this Constantinople it was capital of eastern capital of Roman Empire, because Roman Empire बहुत बड़ा था तो उनकी कई सारी जो है कैपिटल हुआ करती थी, जैसे Rome was also a capital, Constantinople was also a capital, right. So यहाँ पे अब रोम एम्पायर के जो, जो रूलर्स हुआ करते थे, जो they were kind of you know orthodox Christians, और वो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस से थे, तो हुआ क्या उससे, दे मेड अ चर्च, यहाँ पे उन्होंने चर्च बनाया, ठीक है, चर्च, और उस चर्च में वो लोग जो है वो जो भी करना था वो करते थे। बट हुआ क्या, अब इसको लेके ये देखो, ये रहा आपका इस्तांबुल, जिसे पहले कहा जाता कॉन्स्टेंटिनोपल। अब इसको लेके बहुत सारे झगड़े होते रहते थे। तो हुआ क्या, एक मुस्लिम रूलर थे जिन्होंने क्या किया, 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल को इन्वेड किया, जो रोमन एम्पायर था उसको डिफीट किया, and he took the control of this city. और उन्होंने क्या किया, इसको earlier it was a church and that person converted this church into a cathedral और kind of church, और जिसका नाम उसने रखा the Hagia Sophia, Hagia Sophia, ठीक है। और ये जो बनाया गया था it was built in 537, तो आप देख सकते हो कम से कम पंद्रह साल पुराना, पंद्रह सौ साल पुराना है। तो 537 में इसको बनाया गया था, Orthodox Christian patriarchal cathedral kind of church, ठीक है, इट वाज अ चर्च। और फिफ्टी, 1453 में दोबारा से इसको क्या किया इन्होंने, Hagia Sophia को एक मॉस्क में कन्वर्ट कर दिया। It was converted into a mosque by Sultan Mehmet. तो तब से ये मॉस्क चला आ रहा था, लेकिन नाइन, 1934 में दोबारा से इसका स्टेटस चेंज हो गया, because earlier Turkey was a kind of orthodox Muslim country, but in nineteen twenties में वहाँ पे टर्की के अंदर जो है एक सेकुलर मूवमेंट खड़ी हुई। और आपको पता होगा जब खिलाफत मूवमेंट इंडिया में थी, है ना, we were demanding for the, जो जब, अ, आपका जो second world war, first world war हुआ था उसमें, अ, Turkey was defeated by Britain, और जो टर्की के जो लीडर थे, रिलीजियस लीडर, उनके साथ जो है बुरा व्यवहार किया गया by Britishers, and Indian were also demanding some sort of that rights for that you know ruler and all that. तो वो सब आपको पता है, वो हिस्ट्री का पार्ट है हमारा, हम खिलाफत मूवमेंट में उसको पढ़ते हैं। तो at that point of time Turkey के अंदर जो है एक सेकुलर मूवमेंट चल रहा था, एंड 1934 में फाइनली क्या हुआ, मुस्तफ़ा कमाल, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, इसने क्या किया, इसने कहा कि देखो झगड़ा मत करो, ना ये चर्च है ना ये मॉस्क है, आज के बाद we are going to convert that into a mosque, oh sorry museum. तो उन्होंने इसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया।
Why? Because this Hagia Sophia was a combination of Christian identity, Christian architecture and Islamic architecture and faith also. It's a very good example of faith. So इसने क्या किया, देखो उन्होंने इसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया, और ये बिकॉज बहुत पुराना स्ट्रक्चर है तो it is also a part of UNESCO's world heritage site. अब तक इसमें कोई दिक्कत नहीं था, it was a museum since 1934, तो काफ़ी साल से म्यूजियम था। लेकिन अभी जो भैया प्रेजेंट जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेजेंट जो अभी टर्की के, ठीक है, he was a kind of very orthodox Muslim and he wants to make, he wants to make Turkey a ruler of the Muslim world again. उनका कहना है कि जो टर्की की पहले जो ऑटोमन एम्पायर हुआ करता था टर्की, है ना, it was one of the largest empire also, है ना, वेरी पावरफुल एम्पायर। तो उनका ये मानना है कि I will also turn into, I will also turn Turkey into a leader in the Muslim world. तो वो थोड़े से ऑर्थोडॉक्स हैं, he is not a secular person. Turkey की जो सोसाइटी है in general it's a very secular society, but that person who is sitting there now, he is kind of orthodox and he to in order to establish his authority as a Muslim leader, he turned that museum again into a mosque. ठीक है, तो पहले ये चर्च था, चर्च के बाद मॉस्क बना, मॉस्क के बाद इसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया गया, अभी दोबारा से इसको मॉस्क में कन्वर्ट कर दिया गया। ठीक है, that is why it was in news. तो Turkey is again moving towards the orthodoxy, away from the secularism, which is not a good thing. Okay, चलिए, तो that is why it was in news. तो थोड़ा सा आपको हिस्ट्री पता होना चाहिए, बहुत ही रिच हिस्ट्री है। फ्यूचर में भी हम लोग, अ, कुछ न्यूज़, अच्छा ये बताइए आप टर्की की कैपिटल क्या है? ये क्वेश्चन आपके लिए है, what is the capital of Turkey? It is Ankara और इट इज इस्तांबुल? ये आप बताओगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, बिकॉज लोग इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार। चलिए, so that was this, uh, about this Hagia Sophia mosque. It's a very old mosque, very popular also. ठीक है, देखिए, चलिए सेकंड न्यूज़ के ऊपर जाते हैं। आह, आपके सामने जो पिक्चर्स आ रही हैं, देखो अलग अलग तरह के मैंगोज, देख के ही खाने का मन कर रहा है, वैसे भी समर टाइम चल रहा है। अब ये मैंगोज से रिलेटेड न्यूज़ है, ठीक है। जब भी मैंगो का नाम आता है तो mostly we think that UP, Uttar Pradesh is the land of mangoes, but ऐसा नहीं है। Mango is also grown in the South India, in Kerala, in Karnataka, in Tamil Nadu as well. और वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी वैरायटीज जो हैं वो पैदा होती हैं। देखिए, यह है आपका केरला। केरला में एक जगह है कन्नूर, है ना, इट्स अ डिस्ट्रिक्ट कन्नूर। और कन्नूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में देयर इज अ विलेज और यू कैन से पंचायत, जिसका नाम है Kannapuram Panchayat. Kannapuram Panchayat में एक गाँव है, इट्स अ विलेज। यहाँ पे जो लोग हैं they are fond of mangoes, और वो अपने खेत में, अपने घरों में जो है मैंगोज को ग्रो करते हैं। एंड अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों था? रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए था, देखो वैसे तो थोड़ा सा ट्रिविया है, अभी वहाँ पे एक लैंडलॉर्ड थे, उसने एक आम का पेड़ काट दिया कुछ टाइम पहले, and it was of 200 years old, जिसको लेके वो कहाँ पे काफ़ी प्रोटेस्ट वगैरह हुए, वो सारी चीज़ें हुई। उसको के बाद जो है ये देखा गया कि इस गाँव में तो यार बहुत सारी वैरायटी है मैंगोज़ की, और जब उनको ऑब्जर्व किया गया तो ये पाया गया कि उस छोटे से गाँव में there are at least 200 varieties of mango. 200 varieties of mango, can you imagine? हमें तो बस थोड़े बहुत ही पता है, लंगड़ा है सर, चौसा है, है ना, मुझे तो ये इतने ही पता है बस, लंगड़ा, चौसा, एक दो और। आपको जितनी वैरायटी पता आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और आपका फेवरेट कौन सा है वो भी आप बता सकते हो। तो 200 varieties of mangoes are found in this small village. तो इसके बाद अब ये न्यूज़ में क्यों है? ये न्यूज़ में ये इसीलिए है कि कन्नूर टाउन जो है में जो ये पड़ता है Kannapuram Panchayat, इसको डिक्लेयर कर दिया गया है इंडिजेनस मैंगो हेरिटेज साइट और एरिया। ठीक है, indigenous mango heritage area. Kerala state biodiversity board has identified the area as heritage zone, क्योंकि यहाँ पे जो है 200 वैरायटी से ज़्यादा मैंगो की पाई गई हैं। And it was declared on July 2020, because July 2020 को नेशनल मैंगो डे आता है। And mango is also national fruit of India, है ना, बहुत फेमस है दुनिया भर में मैंगो। अलेक्जेंडर जब इंडिया में आया था उसने मैंगो खाया था, उसने कहा था कि मैं अपना मेसोपोटामिया छोड़ के, मैसेडोनिया छोड़ के मैं इंडिया में सेटल होना चाहता हूँ और मैं ज़िंदगी भर मैंगो खाना चाहता हूँ। इंडिया में दो तीन चीज़ ऐसी थी जिससे अलेक्जेंडर जो है वो इम्प्रेस हुआ था। एक तो था मैंगो, एक था मंकीज़ और एक था एलिफेंट्स। ठीक है, क्योंकि उसने कभी देखा नहीं था, उसने अपनी ज़िंदगी में कभी हाथी नहीं देखा था, कभी मंकी नहीं देखा था और कभी मैंगो नहीं देखा था। कुछ लोग शुगर केन भी कहते हैं, गन्ना। चलिए, so that is why this was in news. तो Kannapuram Panchayat कहाँ पड़ती है? केरला में पड़ती है। आपसे पूछ सकते हैं क्यों, क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि डिफरेंट वैरायटीज ऑफ मैंगोज और इसको डिक्लेयर किया गया है Indigenous mango heritage area. और इंडिया में सिर्फ एक ही है ये, अभी तक इंडिया में किसी और एरिया को ऐसे नहीं। अब इंडिजिनस का मतलब क्या होता है? इंडिजिनस का देखिए मतलब होता है जो चीज़ उसी जगह पे पाई जाती है, कहीं और नहीं पाई जाती है। और आप ये सोचते होंगे सर यहाँ पर तो इतनी वैरायटीज पाई जाती हैं, वर्ल्ड फेमस होगा ना, लोग बहुत पैसा कमाते होंगे। देखो ऐसा कुछ नहीं है। ये लोग इसको जो है सेलिंग वगैरह के लिए यूज़ नहीं करते हैं, घर में खाने पीने के लिए ही यूज़ करते हैं। हर घर में एक आधा पेड़ मिलेगा आपको वहाँ पे, और उसको वो self you know personal consumption के लिए ही उसको रखते हैं वो लोग। लेकिन सच्ची बताऊँ तो मेरा बड़ा मन कर रहा है अभी इस गाँव में जाके <laughs> विजिट करने का और मैंगो खाने का। चलिए जी, आसाम बहुत ही एक I would say biodiversity की पर्सपेक्टिव से बोलूँ, इकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से बोलूँ, बहुत ही रिच स्टेट है आसाम। आसाम के अंदर you will find many wildlife sanctuaries, many national parks, है ना, as you can clearly see from this diagram. Manas wildlife sanctuary is there, Orang national park is there, है ना, Laokhowa wildlife sanctuary is there, Kaziranga national park is there, very famous for world one horned rhinos, है ना, Gibbon wildlife sanctuary is also there, Dibru Saikhowa national park is also there, है ना, बहुत फेमस है, बहुत फेमस। और यहीं पे अगर आप आसाम की फिजिकल ज्योग्राफी को देखो तो यहाँ पे ये आपका पड़ता है इस जगह पे Patkai Bum. This is Patkai Bum, it's a small mountain range और small kind of you know, ये पूर्वांचल हिल्स का पार्ट है। ये आपका जो आपका नजर है ना, पटकई बम, नागा हिल्स, मणिपुर हिल्स, ये सब आपका जो है हिमालय की एक्सटेंशन है, साउथवर्ड एक्सटेंशन, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिख रहा है दाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, ये सब अरुणाचल हिल कॉम्प्लेक्स का पार्ट है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो गारो, खासी और Jaintia. Garo, Khasi, Jaintia is not a part of Himalaya, है ना, this is a part of Indian peninsula. चलिए, तो यहाँ पे आका आपका आ गया पटकई। अब यहीं पे आपको ये नजर आ रहा होगा, यह है Dehing Patkai. Dihing is a river which flows here and Patkai is the name of the mountain range. इसके नाम पे पड़ा है दिहिंग पटकई। दिहिंग पटकई न्यूज में क्यों है? क्योंकि भैया दिहिंग पटकई को वहां की सरकार ने क्या बोला है, now we are going to declare Dehing Patkai as a, देखो दिहिंग पटकई को 2004 में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था। अभी दिहिंग पटकई को जो है वो लोग क्या कर रहे हैं, it would be a national park, तो इसको इसकी प्रमोशन हो गई है बेसिकली, तो now it would be the national park. और यहीं पे आपका पड़ता है क्या, डिगबोई, यहीं पे आपका पड़ता है डिगबोई। ये देखो ये रहा आपका डिगबोई, ठीक है, इंडिया का first and one of the largest oil refinery centre Digboi, ठीक है, वो भी यहीं पे पड़ता है, पास में ही है इसके। चलिए, तो ये क्या है, अभी हम लोग इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर रहे हैं। एंड इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर करने के बाद this will be the sixth national park of Assam. इसके अलावा कौन कौन से हैं ऑलरेडी हम लोगों ने देख चुके हैं, काजीरंगा है ना, मानस, डिब्रू सैखोवा, राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क, ठीक है, ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। तो आसाम गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि भैया हम इसको प्रमोट करेंगे। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये काफ़ी यूनिक है। यूनिक क्यों है? क्योंकि this is the only area और सेंचुरी, और अभी नेशनल पार्क हो जाएगा इन इंडिया, जहां पे there we find seven varieties of species of the cats. Tiger यहाँ पे मिलता है, लेपर्ड भी यहाँ पे मिलता है, क्लाउडेड लेपर्ड यहाँ देखो, ये जो फोटो दिख रही है ना आपको, ये, ये है क्लाउडेड लेपर्ड की फोटो है, ठीक है। गोल्डन कैट आपको दिखता है, jungle cat, marbled cat. This is the only place in India, तो इसकी यूनिकनेस है। और ये क्या है? ये है पेंगोलिन, चाइनीज पेंगोलिन, और इसकी भी पॉपुलेशन यहाँ पे मिलती है। फ्लाइंग फॉक्स यहाँ पे मिलता है, वाइल्ड पिग यहाँ पे मिलता है, ठीक है। और ये बहुत यूनिक चीज़ है यहाँ पे जो मिलती है, white winged wood duck, it's very rare and it is endangered also by IUCN। देखो पेंगोलिन को जो है बहुत ज़्यादा, अ, जो है इलीगल ट्रेड किया जाता है पेंगोलिन का, स्पेशली इन चाइना, because जो जैसे इंडिया में आयुर्वेद है ना, वैसे ही चाइना में भी वहाँ की एक ट्रेडिशनल मेडिसिन है। इंडियन जो मेडिसिन सिस्टम है वो प्लांट बेस्ड है, लेकिन वहाँ का जो ट्रेडिशनल सिस्टम है वो एनिमल बेस्ड है। तो एनिमल के जो वेस्ट मटेरियल है ना, बोन्स वगैरह, वो उन सब का मिला के वो सब वहाँ की दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो पेंगोलिन का बहुत ज़्यादा इलीगल ट्रेड होता है, ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये है आपका किसके बारे में, Dehing Patkai wildlife sanctuary which will, which will be promoted as the national park now. चलिए अगली जो हमारे पास आता हुआ था East China Sea. देखिए East China Sea, South China Sea हमेशा न्यूज़ में रहता है, because China has many territorial dispute with its neighbours. कोई भी नेबर ऐसा नहीं है चाइना का जिसके साथ उसका डिस्प्यूट ना हो, बाउंड्री डिस्प्यूट, है ना। ये बिगड़ा हुआ बच्चा होता है ना क्लास में जो सबके साथ पंगे लेता है, ये वैसा ही है साउथ चाइना सी, ये चाइना जो है पंगे लेता रहता है। देखिए ये है आपका East China Sea, और इधर ये है जापान, और ये रहा कोरिया, ठीक है, ये रहा यहाँ पे आपका फिलीपींस सी, ये रहा येलो सी। येलो सी की आपकी लोकेशन पता होना चाहिए। तो आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन है, चाइना की लार्जेस्ट रिवर है जो येलो सी के अंदर ड्रेन करती है। You need to tell me the name of that river, name of the river which drains into Yellow Sea.
This is the largest river of Asia, China Asia, ठीक है, and world's third largest river. और पहली और दूसरी कौन सी है ये भी बताओगे आप, which is the first, which is the second. और यहाँ पे जो आप नाम बताओगे वो तो हो थर्ड का हो गया, ठीक है। तो East China Sea के अंदर क्या है, देखो यहाँ पे ये रहा आपका East China Sea, ये आइलैंड है यहाँ पे सेंकाकू आइलैंड। सेंकाकू इनको कहा जाता है जापान के अंदर और दियावू इनको कहा जाता है चाइना के अंदर। अब इसको लेके बड़ा झंझट है, ठीक है। चाइना कहता है कि ये मेरा है, जापान कहता है कि ये मेरा है। हालांकि इसके ऊपर अभी कंट्रोल वो जापान का है, चाइना का कंट्रोल नहीं है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में this came under the control of Japan. उसके बाद जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड हुआ, एंड हुआ तो ट्रीटी हुई जिसके अंदर यूएसए ने पार्टिसिपेट किया और जापान ने पार्टिसिपेट किया, और जिसकी वजह से वो जो है सैन फ्रांसिस्को ट्रीटी जिसको बोलते हैं, वैसे तो हिस्ट्री का क्लास नहीं है ये, बट या सैन फ्रांसिस्को पीस ट्रीटी जिसको कहा जाता है, जिसके बाद वर्ल्ड वॉर टू का ऑफिशियली एंड हो गया था। और इसमें जापान को कहा गया कि आप इन आइलैंड्स का कंट्रोल छोड़ दो, तो इस आइलैंड का कंट्रोल जापान ने छोड़ दिया, लेकिन इसका कंट्रोल यूएसए ने ले लिया, और यूएसए ने वो बाद में जो है दोबारा से उसको जापान को दे दिया, लेकिन जापान की गवर्नमेंट को नहीं दिया, कुछ जापानीज लोग थे उनको दे दिया। तो these are basically देखा जाए तो प्राइवेट आइलैंड्स, लेकिन रिसेंटली इन प्राइवेट आइलैंड्स को जापान की सरकार ने उनसे खरीद लिया, और जब इसको खरीदा गया तो चाइना गुस्सा हो गया, क्योंकि चाइना और जापान ने ये डिसाइड किया था। देखो चाइना ने कहा कि देखो भैया आप इस पे कंट्रोल करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम लोग जो यहाँ पे फिशिंग करते हैं ना, आप हमें फिशिंग करने से मत रोकना। जापान ने कहा ठीक है फिशिंग करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ट्वेल्व नोटिकल माइल का जो टेरिटोरियल एरिया है आप उसमें फिशिंग करो, we don't have an issue. But when Japan government purchase them and tried to control them politically and defence वाले सेक्टर की तरफ से, देन चाइना प्रोटेस्टेड। तो तब से लेकर जो है चाइना का यहाँ पे झगड़ा चल रहा है। साउथ चाइना सी में तो झगड़ा है ही, वो तो हमें पहले से ही पता है। साउथ चाइना सी में जो झगड़ा है वो लेक इसको है, स्पार्टली आइलैंड्स, और, और ये जो है East China Sea, जो आपका East China Sea है वहां पे झगड़ा है सेंकाकू है। कंफ्यूज मत होना, एग्जाम में पूछ सकता है आपको वो, ठीक है। Senkaku islands belong to the East China Sea and Spratly island they belong to the South China Sea. अब इनको लेके झगड़ा है। अब प्रॉब्लम कब स्टार्ट हुई? प्रॉब्लम देखो तब स्टार्ट हुई, रिसेंटली क्या किया चाइना ने, चाइना ने यहां से इस तरह से जो है यहां से अपने शिप्स को लेके गए, ठीक है, अपने शिप्स को लेके गए और इन शिप्स पे जो है कुछ, अब ये जो शिप्स थे ये थे चाइनीज कोस्ट गार्ड, मतलब ये डिफेंस से रिलेटेड है, ठीक है। देखिए आप फिशिंग वाले लेके जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अब जब डिफेंस वाले लेके जाओगे तो प्रॉब्लम आएगा। तो जब यहाँ पे इन दो फिशेस को चाइना लेके गए यहाँ पे शिप्स को, तो जापान ने जो है ऑब्जेक्शन उठाया और उसकी वजह से कंट्रोवर्सी जो है स्टार्ट हुई, ठीक है। तो बस यही है, इसलिए न्यूज़ में था सेंकाकू आइलैंड्स। वैसे तो इसको लेकर दिक्कत उनकी हमेशा ही रहती है, but yeah that is the thing. अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें और आपको पता होनी चाहिए। येलो सी तो आपको पता ही है, ये रहा आपका येलो सी, ये है आपका Taiwan, this is called Taiwan Strait, this is called Korean Strait, okay, this is called Korean, ये आपके हो गए सेंकाकू आइलैंड्स, सेंकाकू आइलैंड्स। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो, ठीक है, this is your Taiwan Strait और ये आपका आ गया साउथ चाइना सी। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि East China Sea और साउथ चाइना सी को जो है कौन जोड़ता है, तो आप बोलोगे sir Taiwan Strait, that is the answer. अब एग्जाम में अगर आपको आ जाए कि येलो सी कहाँ है, Yellow Sea is a part of East China Sea, it is not a part of South China Sea, ठीक है, this is in the north west region of East China Sea, ठीक है, that is why it was a news. It is called Senkaku in Japan, it is called Diaoyu in Beijing और योर चाइना, ठीक है। चलिए एक और चीज जो है बड़ी न्यूज में थी, देखिए मैप दिखाता हूं आपको। ये है साउथ ईस्ट एशिया, ये है Europe. Historically South East Asia और these countries including India and these all countries, they were controlled by the European colonial powers, है ना, कुछ फ्रांस, कुछ इंग्लैंड, है ना, ब्रिगेड ब्रिगेड ब्रिटेन, कुछ जो है आपका डच, कुछ पोर्तुगीज। तो these areas were controlled by these European powers. और जब भी वो लोग ट्रेड करते थे तो उनको कहाँ से जाना पड़ता था, ये भैया पूरा चक्कर काट के जाना पड़ता था। तो किसी ने दिमाग लगाया कि ऐसा करते हैं, यहाँ पे ये जो रेड सी है आपका, रेड सी और यहाँ पे आपका ये जो, जो इजिप्ट है, ठीक है, हम क्या करते हैं यहाँ से कनाल जो है रेड सी को और मेडिटेरेनियन सी को जोड़ देते हैं आपस में, जिसकी वजह से आपको चक्कर नहीं काट के जाना पड़ेगा इतना दूर से, आप सिंपल यहाँ से आ सकते हो। तो 7000 किलोमीटर का जो है वो चक्कर बच जाएगा आपका। Distance can be reduced by 7000 kilometre if you join Mediterranean Sea and Red Sea.
And it was a very good idea. अब ये मैं बात कर रहा हूँ नाइनटीन सेंचुरी की, 1850, 60, 70s। उस टाइम पे ब्रिटेन और फ्रांस का चलता था झगड़ा आपस में, है ना। These were the two you know biggest power in Europe and they were in clash. अब ये इस क्लैश को हम लोग इंडिया में भी पढ़ते हैं, है ना, एंग्लो फ्रेंच वॉर। अब ये एंग्लो फ्रेंच वॉर सिर्फ इंडिया में नहीं है, ये यूरोप के अंदर भी था, ये अमेरिका में भी था, because these two colonial powers they were trying to hold as many as territory as possible and that is why they were into clash. ठीक है, अब फ्रांस ने जो है क्या किया, इजिप्ट का जो किंग था उसको बोला कि हम लोग इसको जोड़ेंगे, ठीक है, और इसको कंट्रोल करेंगे और आपको पैसा मिलेगा। तो उसने बोला ये भैया ठीक है। तो फ्रांस ने क्या किया, यहाँ पे इस कनाल को बना दिया। अब फ्रांस ने इस कनाल, कनाल को बनाया तो ब्रिटेन का कंट्रोल कम हो गया, इस कनाल की वजह से जो है, अ, फ्रांस स्ट्रोंग हो गया। तो ब्रिटेन अपोज्ड दिस बेसिकली। तो ये थोड़ा सा हिस्ट्री का आपको पोर्शन बता रहा हूँ, हालाँकि आप पढ़ोते हो इसको, आप जब इंटरनेशनल रिलेशनशिप पढ़ोगे तो आप उसमें तब देखोगे। तो बेसिकली रीजन ये है। तो this Suez Canal was constructed between 1859 and 1869 by France, not by Britain. But Britain was not happy with this, obvious सी बात है, ठीक है। तो वो सारी की सारी चीज़ें चल रही थी, और बाद में जब Britain and France they became friends, so this was controlled by both these powers, Britain और इंग्लैंड के द्वारा। तो थोड़ा सा आप लोकेशन यहाँ पे देखिए, ये आपका आ गया यहाँ पे रेड सी, ये आ गया आपका मेडि-, मेडिटेरेनियन, ठीक है, ये आपका आ गया यहाँ पे इंडियन ओशियन, अरेबियन सी, और इसको ये जोड़ता है यहाँ पे Suez Canal, Suez Canal. यहाँ पे ही दूसरी कंट्रीज भी हैं, देखिए ये है आपका यहाँ पे इजराइल, आप इजराइल देख सकते हो, ठीक है। ये आपको मैंने कल वाली क्लास में भी बताया था, this is your Sinai Peninsula, this is under the control of Egypt. Once there was a fight war between Israel and Egypt and it was controlled by Israel, but later on it was given back to Egypt, ठीक है, सिनाई पेनिनसुला। तो ये है आपका Suez Canal का पूरा इशू। अब ये Suez Canal का है बहुत चौड़ी नहीं है, it is, it is very narrow, it is very narrow. तो बड़े-बड़े जो शिप आते हैं वो यहाँ से गुजर के जाते हैं और वर्ल्ड का 12 to 13% trade happens through this canal. तो बहुत सबसे मतलब एक नाला ही है ये, बट या ये जो कनाल है वर्ल्ड का 12 टू 13% ट्रेड भैया इसके थ्रू होता है, तो आप समझ सकते हो इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। अभी रिसेंटली हुआ क्या, एक शिप था और ये शिप जो है यहाँ से मस्त एकदम आराम से जा रहा था, लेकिन हवा वगैरह चली और ये टिल्ट हो गया, मतलब घूम गया और इसको ब्लॉक कर दिया। तो इसके पीछे जितने शिप्स थे और इसके जितने पीछे शिप्स थे उनका रास्ता भी रुक गया।
है ना। अब वो क्या करते हैं ऐसे crude oil, basically crude oil का ट्रेड होता है। अब जब मान लो इंडिया का शिप है वो रुक गया या चाइना में कोई शिप जाना है तो क्रूड ऑयल रुक गया तो दुनिया में क्रूड ऑयल के प्राइस भी इंक्रीज हो गए, क्योंकि कई दिन तक ये यहाँ पे फंसा रहा। और आपको एक और चीज़ बता दूँ, इसके ऊपर जितने भी क्रू मेंबर्स थे दे वर इंडियंस, तो इंडियन वालों की मेहरबानी थी ये, ठीक है। और this ship was controlled by a company of Taiwan, Taiwanese company थी कोई जो पैनामा के अंदर रजिस्टर्ड थी, उस कंपनी का जहाज़ था ये, ठीक है। जहाज़ का नाम था एवर गिवन। तो ये यहाँ पे रुक गया। इसकी वजह से Suez Canal की इंपॉर्टेंस दुनिया को पता चली कि Suez Canal की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। भैया हर रोज़ लगभग एक बिलियन के बराबर जो है वर्ल्ड ट्रेड, वर्ल्ड का नुकसान हो रहा था। वन बिलियन छोटी मोटी रकम नहीं है, ठीक है। तो Suez Canal की इंपॉर्टेंस इसलिए है और इसलिए दोबारा से न्यूज़ में है, तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में पता होना चाहिए। That is why it was in news. तो 1869 में इसकी कंस्ट्रक्शन बनकर तैयार हुई। मेडिटेरेनियन और रेड सी को जोड़ता है आपस में। 7000 किलोमीटर का चक्कर यहाँ पे बच गया है, ठीक है। अदरवाइज तो आपका अफ्रीका घूम के आना पड़ता है। अ, ये 56 में कुछ क्राइसिस हुआ था यहाँ पे। थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ऐसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं आपके इस, इस लेक्चर के पर्सपेक्टिव से। हुआ क्या कि जो इजिप्ट के जो, अ, अ, जो लीडर्स थे उन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग इसको नेशनलाइज करेंगे और इसका पूरा कंट्रोल अपने हाथ में लेंगे। Earlier it was controlled by Britain and France, ठीक है। तो जब उन्होंने डिसाइड किया कि we will take its control, Britain और फ्रांस डर गए कि भैया ये तो हमसे कंट्रोल ले लेंगे तो ट्रेड का यही कंट्रोल करेंगे, क्योंकि एक्चुअली क्या था वो वहाँ पे एक, अ, अ, नाइल रिवर के ऊपर एक डैम बनाना चाहते थे और उसके लिए उन्होंने उनसे फंडिंग मांगा, उन्होंने फंडिंग देने से मना कर दिया। तो उसने कहा ठीक है आप फंडिंग नहीं दोगे तो मैं Suez Canal को अपने कंट्रोल में ले लूँगा। तो हुआ क्या, जब ब्रिटेन को और फ्रांस को लगा कि भैया ये तो काम खराब हो गया है ना, अब तो ये नेशनलाइज करेंगे इसको, मिलिटराइज भी कर देंगे, कंट्रोल करेंगे, तो उन्होंने Britain plus France plus Israel, उन्होंने इजिप्ट के ऊपर अटैक कर दिया to take the control of Suez Canal, है ना। And they actually took the control of Suez Canal, लेकिन बाद में अमेरिका ने और रशिया ने इंटरवीन किया एंड दे लेफ्ट। तो उसके बाद डिसाइड किया गया Suez Canal, अभी Suez Canal is controlled by Egypt but USA ensures कि वो उसका जो है ज़्यादा फ़ायदा ना उठाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जो भी शिप्स आते हैं वो कमीशन देते हैं इजिप्ट की गवर्नमेंट को और उससे वो लाखों करोड़ रुपए कमाते हैं, बिलियंस में कमाते हैं, ठीक है। तो ये इसका जो नाम था वो क्या था, एवर गिवन, not एवरग्रीन। कुछ लोगों को कंफ्यूजन है कि इसका नाम एवरग्रीन है, but it is Ever Given, ठीक है। तो वर्ल्ड का 12% जो है यहाँ से वो करते हैं। चलिए एक और जो न्यूज़ है हमारे पास वो ये है कि, अ, केरला के अंदर you, you already know that Kerala is very socially progressive state in India and, uh, they very well take care of the rights of the women also, ठीक है।
तो इंडिया का पहला इंटरनेशनल वीमेन ट्रेड सेंटर बनाया गया है केरला के अंदर, ठीक है। केरला के अंदर एक जगह है जिसका नाम है अंगमलाई, ठीक है, वो ये कहीं यहाँ पे पड़ता है अंगमलाई। तो बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये जगह कहाँ है, ये अंगमलाई जो है इट इज़ इन केरला, ठीक है। तो United Nation Sustainable Development Goal के अंदर में आता है। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ वीमेन ही काम करती हैं। तो वीमेन जो एंटरप्रेन्योर होती हैं उनको अपना स्किल, अपना जो प्रोडक्ट है उसको एक्सपोजर का चांस मिलेगा, है ना। उनको फाइनेंशियल सजेशंस, काउंसलिंग चाहिए होती है, वो भी उनको यहाँ पे मिलेगा। जो इंटरनेशनल ब्रांड्स होती हैं उनके साथ कंपटीशन भी करने को मिलेगा। तो ये वीमेन एंटरप्रेन्योरशिप को और वीमेन एम्पावरमेंट के लिए एक बहुत ही बढ़िया कदम है by Kerala government. Kerala government में एक मिशन चलाया गया था, वी मिशन, वी डब्ल्यू ई, ठीक है। किसने चलाया था ये? Under Kerala State Industrial Development Corporation K S I D C, ठीक है। तो इसीलिए जो है आपका Angamaly, it was important and it was in news, ठीक है। तो आज की न्यूज़ में इतना ही, अभी हम मिलेंगे कल वाली न्यूज़ में। थोड़ा सा मैं कभी-कभी डिटेल में चला जाता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि आपको वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, बिकॉज ये सिर्फ places in news ही आ, का ही टॉपिक नहीं होते हैं, ये आपका सोशल इश्यूज और आपका इंटरनेशनल न्यूज़ है ना, इंटरनेशनल रिलेशनशिप, वो सारे भी चीज़ें भी कवर यहाँ पे थोड़ी बहुत की जाती हैं। So that is all for the day, thank you very much and all the best.